और आफटाफट एक नजराज की कुछ और बड़ी खबरों पार मंत्रियों को शपत दिलाई गई ग्रही मंत्री रही रजनी पटेल की कबिनेट से चुट्टी हुई है इस दोरान पार्टी अध्यक्ष अमित शहा वरिष्ट नेता लाल कुष्णाडवानी अरुन जेटली हरियाना के सीम मनोहर लाल खटर भी मोजूद थे बता दे की एक अग कॉंग्रिस नेता और लोकसवा में पार्टी के मुख्य सचे तक जोतिर अधित्य सिंधिया ने इसकी पुष्टी की है कॉंग्रिस ने विदे का समर्थन किया और सिंधिया का कहना है कि सरकार के लिए किसी तरह से करिका दिक्तम दर ते करना महत्पुन है उन्होंने कहा हम सविधान संचोधन विदेक का समर्थन कर रहे हैं ये इसके गुन दोशों के अधार पर हैं GST देश के लिए महदपूर ने पार्टी संचोधनों के साथ विदेक का समर्थन करेगी जिने लेकर सत्तरूर पार्टी ने हमें आश्वस्त किया है समाजवादी पार्टी के विधायक आभीद रजा ने बदायू से अपनी ही पार्टी के एक बड़े नेता पर गोहत्या और अवैद खनन्द में शामिल होने का रोप लगाया उन्होंने इस नेता से जान का खत्रा भी बताया इसके बाद उन्हें पार्टी से निलंबित कर दिया गया समाजवादी पार्टी के परदेश अध्यक्ष खिलेश यादव ने जिला कारे करनी बदायू के प्रस्ताओं पर विचार करते होई विधायक आभीद रजा को पार्टी और विधानसवा मंडल दल से निलंबित कर दि दस दिन जेल काटने के बाद दिलंबित बीजेपी नेता दयाशंकर सिंग सुबै मोजेल से जमानत पर रिहा हो गए जेल से भार आते ही बेटी और पत्नी के लिए भावक हो गए दयाशंकर सिंग ने कहा कि पहले बिमार पत्नी और बेटी को देखूंगा तब कोई राजनितिक बात करूंगा शनिवार को जमानत का फैसला आते ही दयाशंकर के समर्थक मौजेल पर जुटने लगे थे देर रात रिहाई नहीं हुई थी तो कई समर्थकों ने जेल के बाहर ही रात गुजार दी सुबह करीव आठ बजे दयाशंकर मौजेल से बाहर निकले जेल के बाहर दयाशंकर के समर्थकों ने नसिम उद्दीन सिद्द्की के खिलाफ जम का नारेबाजी की भारत ने ग्रीम अंतरी राजनाद सिंग की पाकिस्तान यात्रा के दोरा पडोसी देश को इस पश्ट किया था कि वो आंतरिक मामलों में दखल ना दे लेकिन बाउजिद इसके पाकिस्तान के पीम नवाज शरिफ का कश्मीर राख जारी है कश्मीर पर बोले हुए नवाज ने अंतराश्ट्रे समुदाइस अपील करते हुए कहा कि भारत को इसके लिए तियार किया जाए नवाज ने कहा कि भारत को कहा जाए कि पाकिस्तान को कश्मीर में घाय लोगों की मदद के अनुमती दे नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान खासकराशे लोगों के लाज़ में मदद करना चाहता है जो खतरनाक पैलेट गन के इस्तमाल की वज़े से चोटिल हुए है हत करगा उद्योग के लिए मशूर शहर विवंडी में तीन मंजिला एक इमारत भस्त हो गई इस हाथ से में दो लोगों की मोत हो गई जब कि साथ अब भी मलबे में फसे होए हैं बचाओ कर्मियों ने मलबे से चार व्यक्तियों को बाहर निकाला अधिकारियों ने बताया कि कुछ और लोगों के मलवे में दबे होने की आशंका है एक सप्ता में शहर में इमारत भस्त होने की दूसरी घटना है ठाने नगर निगम में शेत्री आपदा प्रबंधन प्रकोष्ट के प्रमुख संतोष कदम ने बताया ये इमारत कल्यान रोड के हनुमान टेकड़ी लाके में थी और सुबह करीब आठ वजे ध़स्त हो गई आशंका है कि साथ या आठ व्यक्ती मलवे में फस्ते होए है गाई के नाम पर देश मीराजदिती के 11 महिने बाद पहली बार पीम मोधी गाई पर बोले अपने टाउन हॉल कारिक्रम में डेड़ गंटे के संबोधन के आखरी वक्त में उन्होंने गाई पर चुक्पी तोड़ी गोरक्षा के नाम पर गुंडगर्दी की बात कही लेकिन हिंदू महसवा पीम के बयान के खिलाफ खड़ी हो गई है अखिल भारती हिंदू महसवा के रास्ट्री महसची मुन्ना कुमार शर्मा ने कहा कि अगर गोरक्षा में कुछ घटनाए हो जाती है तो मार पिट करने वालों को जेल भी भेजा जाता है लेकिन 70-80% लोगों को अपरादी कहना गलत है मुन्ना कुमार ने कहा 2014 के चुनाओ में मोदी ने गोहत्या पर रोक लगाने का वादा किया था लेकिन गोहत्या भड़ गई अगर एक भी गोरक्षा ग्रफतार हुआ तो हम इसका कड़ा विरोध करेंगे साल 2012 से पाकिस्तान की जेल में बंध हामिद नेहाल अंसारी की मा ने कहा कि भारत सरकार को उनके बेटे को वतन वापस लाने के लिए हर कदम उठाना चाहिए मुंबई के रहने वाले 31 वर्षी अंसारी इंजिनियरिंग और प्रबंदन में इसना तक है एक सैने अदालत ने फरजी पाकिस्तानी पहचान पत्र के मामले में उसे तीन साल की जेल की सजा सुनाई है उसकी मा ने पाकिस्तान सरकार से भी हामिद के लिए दया की भीक मांगते हैं बेटे को जल्द से जल्द वतन वापस भेजने की बात कही है वही सुश्मा ने ट्वीट कर कहा मैं ये खबर पढ़कर काफी आहत हुई हूँ कि हामिद अंसारी पर कई बार हमले होए मैंने पाकिस्तान में हमारे उचायुक से कहा कि वो हामिद अंसारी की मदद के लिए वकील करे और अस्पताल और जेल की रिपोर्ट ले आम आदमी पार्टी ने जनलोगपाल अंदोलन मेरविंद के जरिवाल की सयोगी रही किरन बेदी पर हमला बोला है आपका आरोप है कि दिल्ली के उपराजेपाल की तरह पूदू चेरी के उपराजेपाल बेदी भी चुनी केंद्र के शार पर तानशाही कर रही है मीडिया से बात करते हैं वरिष्ट नेता संजे सिंग ने आरोप लगाया कि मोधी सरकार समिधान और लोकतंत्र का खुलेया मजाग बनाते होई संगिय धाचे को तहस नहस कर रहे हैं पहले अरुनाचर परदेश फिर उत्राखंड में केंद्र सरकार ने ऐसा किया था वही दिल्ली की चुनियोई सरकार को काम नहीं करने दिया जा रहा है अब इसी तरज़ पर पुदुचेरी में भी ऐसा हो रहा है कि रणवेदी ऐसे सारे फैसले कर रही है जो एक चुनियोई सियम का काम होता है हनुमान गडी के मेहंत ज्यानदास जी माराज ने कहा कि प्रबु राम जब चाहेंगे अयोध्या में उनका मंदिर बन जाएगा हमें खून के दाग से बना राम मंदिर नहीं चाहिए उन्होंने खुलासा किया कि बाबी मस्जिद के मुद्दई हाशी मंसारी और हम आपस में बात्चित से अयोध्या विवाद के हलके लिए तयार हो गए लेकिन दुकान बंध हो जाने के डर से विश्य हिंदू परिशद ने इसे परवान नहीं चड़ने दिया अयोध्या में भजन संध्या इस्तल के शिलानिया समारो में लखनों के कालिदास मार्ग स्तित सीयम निवास आए महंत ग्यान दास ने विश्य हिंदू परिशद पर जम का निशाना सादा कहा कि रामंदिर के नाम पर कुछ लोग देश भर में दुकान चला रहे हैं राजनितिक रोटिया सेक रहे हैं सादू समा जिससे बरदाश्ट नहीं करेगा तमाम सियासी उतार चड़ो और केंद्र से खीचतान के बाउजिद उतराखन विकास के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है अर्थ और संक्या निदेशाल और केंद्रिय सांकी की कारिया लेके ताजे आगडों के मुताबिक राज्जे के लोगों की सालाना आये में ना सिर्फ भारी व्रिद्धी हुई है बलकि आर्थी विकास दर का ग्राफ भी तेजी से बढ़ चाड़ा है वित्यवर्ष 2014-15 में जहां प्रती व्यक्ती सालाना आये एक लाख 34,784 रुपया की गई थी वही वित्यवर्ष 2015-16 में प्रती व्यक्ती आये एक लाख 59,219 रुपय सालाना पहुच गई है शनिवार को राज्जे सरकार ने आकड़े जारी कर बताया कि आर्थिक विकास दर के मामले में उत्राखंड ने ना सिर्फ अच्छी खासी प्रगती की है बलकि केंद्र को भी पीछे छोड़ दिया है इस न्यूस बुलिटिन में फिल हाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जोड़े रही है मेट्रो टीवी से नमस्कार